सेक्शन ई है, इसमें थर्टी सिक्स नंबर में बोल रहा है। पहले तो यहाँ पर इंडियन का जो लिटरेसी है इसके ऊपर कुछ इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। तो हम लोगों का मैथ यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो बोल रहा है Ram asks the labour to dig a well up to a depth of ten metre, labour charge rupees one hundred fifty for first metre and rupees fifty for each subsequent meters. As labor was uh, uneducated, he claimed rupees 550 for whole work. On the basis of the above information, answer the following question. ठीक है, तो ये कोई कुआँ खोदने के लिए आपका दस मीटर का माने डेप्थ में जा, जाना है, करना है, माने डिगिंग करना है। लेबर माने मतलब टेन मीटर तक करना है। पहले मीटर में वन हंड्रेड फिफ्टी मांगा है, वन हंड्रेड फिफ्टी। फिर नेक्स्ट जो मीटर है, माने मतलब ये फर्स्ट मीटर में मांगा है डेढ़ सौ रुपया, फिर फाइव हंड्रेड करके ईच में बढ़ा रहा है, मतलब फाइव हंड्रेड बढ़ने से दो सौ रुपया नेक्स्ट में, फिर अढ़ाई सौ रुपया नेक्स्ट में, फिर तीन सौ रुपया नेक्स्ट में, मतलब ये दो फाइव हंड्रेड करके बढ़ रहा है। ठीक है, तो फिर बोला है और टोटल मतलब टेन अगर टोटल करता है तो टेन मीटर जब टोटल करेगा तो ये फाइव हंड्रेड फिफ्टी मांग रहा है। ठीक है, अभी नीचे का इंफॉर्मेशन जो है वो क्या बोल रहा है देखते हैं। अच्छा, वन नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है what type of series is formed form the given statement. अच्छा, ये जो स्टेटमेंट दिया हुआ है इससे किस टाइप का सीरीज बन रहा है, तो ये एपी बन रहा है क्योंकि फर्स्ट टर्म आपका यहाँ पर आ, यह है क्या बोला है डेढ़ सौ रुपया, डेढ़ सौ रुपया है, फिर फाइव हंड्रेड करके बढ़ रहा है, फिफ्टी करके बढ़ रहा है हर माने नेक्स्ट आइटम में। तो ये एक तो एपी हो गया क्योंकि कॉमन डिफरेंस इक्वल है। ठीक है, तो एपी का सीरीज हो गया। ठीक है, अच्छा फिर बोला है what should be actual amount to be paid to the labour. तो ऐसे करने से कितना टोटल देना पड़ता, माने ये जो सीरीज है, तो मतलब हम लोगों का ये तो पहले वाला माने ए वन है, ए टू है, ऐसे करके तो हम लोगों को दस मीटर खोदना था, तो दस मीटर में ए टेन निकालना था, तो ए टेन निकाल लेते हैं। फर्स्ट टर्म आपका डेढ़ सौ, यहाँ पर लिख लेना है तो लिख लीजिए डी इक्वल टू दो सौ माइनस डेढ़ सौ इक्वल टू आ गया आपका फिफ्टी।
तो five hundred plus N minus one मतलब ten minus one D equal to five fifty, तो हो गया इतना, और इधर नाइन इंटू फिफ्टी इतना प्लस साढ़े चार सौ, तो हो गया कितना ज़ीरो और इधर सिक्स, तो इतना रुपया लगेगा एक्चुअल में। How much will Ram save if labour agree with. अच्छा, अ, राम लेबर लोग को जब पूछा था वो लोग बोला टोटल के लिए इतना रुपया लेगा, लेकिन एक्चुअली में इतना रुपया लग रहा है। तो राम को कुछ सेव हो रहा है, तो क्या हो रहा है, तो सेव इक्वल टू तो 600 के जगह साढ़े पाँच सौ में काम हो रहा है, तो finally five hundred fifty rupees save हो रहा है। तो एक तो ये आंसर है, एक तो ये आंसर हो गया था, बाकी ये है। अच्छा, इसके बाद बोल रहा है in AP sequence if each term is multiplied by constant k, then new sequence will be an AP और नॉट। हाँ, तो कोई भी समझ लीजिए अगर ऐसा कुछ है A, A minus A plus D, फिर A plus two D plus A plus three D, ऐसा कुछ सीक्वेंस है, इसको अगर के से मल्टीप्लाई कराते हैं, के से मल्टीप्लाई कराते हैं पूरा ये सीक्वेंस को, तो ए के आ जाएगा, फिर ए के प्लस के डी आ जाएगा, plus A K plus two K D आ जाएगा, plus A K plus sorry K A, यहाँ कमा दे दीजिए, फिर ए के थ्री ए के के डी आ जाएगा। ये सब सेम ही एपी में ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर भी अगर आप लोग ये दोनों का डिफरेंस करेंगे जितना आएगा, ये दोनों का डिफरेंस करने से एक ही आएगा। ठीक है, एक बार देख लीजिए, अगर मैंने देखना है तो देख लीजिए। तो के ए के plus K D minus A K D, तो ये करने से ए के आ रहा है। ठीक है, सॉरी ये कट कटेगा, ये और ये कटेगा, तो के डी आपका डिफरेंस आएगा। नेक्स्ट में देखते हैं A K plus two K D minus A K minus K D, तो यहाँ पर भी ये कट जाएगा, ये दोनों माइनस करने से के डी, डिफरेंस सेम ही आएगा, तो ये भी सेम एपी में रहेगा, तो ये भी एपी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट नंबर थ्री में बोल रहा है if sequence has n term, तो कोई सीक्वेंस में एन टर्म है, then find the third term from the last where last L is the last term of the sequence. हाँ, तो ऐसे कुछ टर्म है A one, A two, A three, dot dot dot, देखिए लास्ट टर्म ए एन, माने ए एन जो था वो एल था, माने यहाँ पर एल लास्ट टर्म बोल दिया। तो उल्टा करके जब सीक्वेंस लिखेंगे मतलब ये क्या हो गया, ऐसे हो गया, माने ए वन, माने ए जो है, ए तो पहले टर्म हो गया, ए प्लस डी हो गया, फिर ए प्लस टू डी हो गया, ए प्लस थ्री डी हो गया, ऐसे करते करते लास्ट टर्म जो है A plus N minus one D, ठीक है, तो यही एल है। तो हम लोगों को उल्टा करके अगर लिखेंगे तो L minus L minus two A D हो जाएगा, एल माइनस टू डी आ जाएगा, फिर एल माइनस थ्री डी आ जाएगा। ऐसे ये सीक्वेंस छोटा माने मतलब डी माने लास्ट टर्म से अगर डी निकाल देते हैं तो उसके पहले वाला टर्म आ जाएगा, फिर उसके से डी निकाल देंगे तो उसके पहले वाला टर्म आ जाएगा। तो ऐसे सीक्वेंस माने उल्टा करके लिखने से भी ऐसे कॉमन डिफरेंस एक ही आता है। तो हम लोगों के पास बोला जाए, हम लोगों को बोला लास्ट थ्री टर्म क्या बोला, find the third term from the last. तो थर्ड टर्म ये तो ला, माने लास्ट से ये पहला टर्म, ये सेकंड, ये थर्ड, तो मतलब लास्ट से थर्ड टर्म ये हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये वाला ख़त्म हो रहा है, फिर नेक्स्ट करते हैं। ये थर्टी सेवन में बोल रहा है from a point hundred metre above the lake the angle of elevation of a stationary helicopter is thirty degree and the angle of depression of reflection of uh, the helicopter in the lake is sixty. अच्छा, किस टाइप का तस्वीर हो रहा है, तो जो इन्फॉर्मेशन दिया है ये समझ लीजिए एक तो यहाँ पर लेक है, यहाँ से सौ मीटर ऊपर कोई पॉइंट है, यहाँ से जो हेलीकॉप्टर का एलिवेशन है, मतलब हेलीकॉप्टर कहीं है यहाँ पर था, तो यहाँ जो एलिवेशन है ये बोल रहा है ये जो एलिवेशन है ये थर्टी डिग्री है, ठीक है, ये सौ मीटर ऊपर है, माने ये ये पोजीशन से। And the angle of depression reflect reflection of हाँ, तो यहाँ का जो uh, ये जो लेक है यहाँ से जो रिफ्लेक्शन आ रहा है यहाँ पर, माने मतलब यहाँ पर रिफ्लेक्शन आ रहा है हेलीकॉप्टर का, ये जो हेलीकॉप्टर है इसका रिफ्लेक्शन यहाँ पर आ रहा है, तो यहाँ का डिप्रेशन बोला है, डिप्रेशन मतलब ये एंगल सिक्सटी डिग्री बोल दिया, ठीक है। अच्छा, फिर बोला है on the basis of the information answer the following question, ठीक है। तो uh, हम लोग करते हैं, ये वाला यहाँ से सौ ही हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक सौ ही रहेगा। चलो हम लोग करते हैं एक एक करके, नीचे इसको ले लेते हैं, <coughs> सॉरी। अच्छा, पहले वाला जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें बोला है if any point above the lake is at height h, कोई लेक है यहाँ से एच ऊपर कोई पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर कोई पॉइंट है, when h then what is the depth of reflection of point in the lake. तो लेक के ऊपर कितना माने इसका रिफ्लेक्शन आएगा कहाँ पर, तो ये एच नीचे ही रिफ्लेक्शन आएगा, मतलब यहाँ अगर मिड पॉइंट है, यहाँ से ऊपर में ये एच है, तो ये जो माने मतलब आई जो जहाँ पर ये चीज़ है ये हाइट अगर एच होता है तो नीचे भी एच नीचे उसका रिफ्लेक्शन आएगा, तो ये वाला एच ही आएगा आंसर, ठीक है। बोला कितना माने रिफ्लेक्शन ऑफ द पॉइंट, तो कहाँ पर रिफ्लेक्शन आएगा एच, माने ये जो नदी का सरफेस है वहाँ से नीचे एच यूनिट पर ये उसका रिफ्लेक्शन आएगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट में बोल रहा है, अच्छा यहाँ पर बोल रहा है नंबर टू में find the height of the helicopter, तो हेलीकॉप्टर का हाइट पूछा है, ठीक है, माने ये जो लेक का यहाँ से यहाँ तक हाइट पूछा है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो पहले जो ये ट्रायंगल है इसके थ्रू हम लोग कर रहे हैं, तो ये समझ लीजिए ये वाला हंड्रेड बोला था तो ये एच पकड़ के चलते हैं और ये वाला एक्स पकड़ लेते हैं एक बार, तो टेन थर्टी इक्वल टू क्या आ जाएगा एच बाई एक्स, तो फाइनली ये one by root three equal to h by x. तो हम लोगों को ये टोटल लेंथ चाहिए, मतलब एच निकलना है, तो एक्स को हटा देते हैं एक बार, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा एच रूट थ्री, ठीक है, ये वाला आया। अच्छा, बाकी अगर पूरा से करते हैं, ठीक है, तो पूरा टेन सिक्सटी इक्वल टू क्या आ जाएगा, सॉरी टेन सिक्सटी इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन सिक्सटी इक्वल टू आपका परपेंडिकुलर ये, तो परपेंडिकुलर में ये अगर एक्स प्लस एच है तो पानी से उसका जो इमेज आएगा वो भी एच प्लस हंड्रेड ही आएगा, ठीक है, एच प्लस हंड्रेड। तो हम लोग ये टोटल जो साइड है ये क्या आ रहा है, परपेंडिकुलर হচ্ছে आपका सौ प्लस सौ प्लस एच, मतलब ये माने ये सिक्सटी के लिए तो ये ट्रायंगल है, तो यहाँ से यहाँ तक तो हंड्रेड इधर है और एच प्लस हंड्रेड इधर है, तो ये पूरा आ गया hundred plus H plus hundred और नीचे एक्स, तो ये आ गया रूट थ्री और ये वैल्यू क्या है एच रूट थ्री, इधर दो सौ प्लस एच, तो फाइनली क्रॉस गुण करने से थ्री एच आ गया, इधर two hundred plus H, H इधर चला जाएगा three hundred minus H is equal to two hundred, तो फाइनली एच इक्वल टू आ गया टू हंड्रेड, माने ये टू एच, ठीक है, तो H equal to two hundred by two equal to hundred, sorry, तो ये आपका हंड्रेड आ गया। तो फाइनली हेलीकॉप्टर का जो हाइट है ये कितना आ जाएगा, एच प्लस ये helicopter, height of helicopter, helicopter आ जाएगा हंड्रेड ऊपर था और ये उसके बाद हंड्रेड है, तो फाइनली टू हंड्रेड, ये यूनिट था यूनिट मीटर, तो ये मीटर में आ जाएगा टू हंड्रेड मीटर, ये वाला आंसर हो गया, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट करते हैं। Find the distance between the helicopter and the position of the point. अच्छा, तो ये जो बोला है हेलीकॉप्टर और पोजीशन ऑफ द, यहाँ से एक बार ले लेते हैं ये वाला। तो हम लोगों को नेक्स्ट में पूछा है find the distance between helicopter, ये हेलीकॉप्टर यहाँ पर था, यहाँ से and the given position position of the point. तो ये पोजीशन था, तो मैंने ये दोनों पॉइंट का डिस्टेंस पूछ रहा है, मतलब ये क्या आ गया, हाइपोटेनियस। तो हम लोग साइन थर्टी अगर करते हैं तो परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर था कितना, सौ यहाँ पर मिल गया था हम लोगों को सौ, और ये हाइपोटेनियस हमको मालूम नहीं तो वही है डिस्टेंस, तो डिस्टेंस ही लिख देता है। तो ये आ गया हाफ और इधर हंड्रेड बाई डिस्टेंस, तो डिस्टेंस आ गया कितना, दो सौ, दो सौ मीटर। तो हेलीकॉप्टर और जो जहाँ से दिख रहा है या जो पोजीशन से उसका एलिवेशन जो दिया था वो पोजीशन, ये दोनों का डिस्टेंस आपका 200 मीटर हो गया, ठीक है, ये वाला। अच्छा नेक्स्ट चलो क्या बोल रहा है, if the observation a observer move away from the perpendicular line. अच्छा ये एक तो माने टावर और building, then check whether the angle of elevation increase और डिक्रीज। हम्म, तो यहाँ पर एक तो ऐसा कुछ बोला है जे समझ लीजिए यहाँ पर कोई टावर या बिल्डिंग है, कोई ऑब्जर्वर इधर है यहाँ पर माने बेस में, तो यहाँ पर कोई ऑब्जर्वर है, तो वो यहाँ से ये वाला जो एलिवेशन एंगल होगा, एलिवेशन एंगल होगा, तो वो जब ये ऑब्जर्वर ये पोजीशन से माने यहाँ से जितना दूर जाएगा, ठीक है, उतना एलिवेशन एंगल कम होगा या बढ़ेगा बोल रहा है। मतलब ये और दूर अगर हो जाता है तो यहाँ से यहाँ तक ये जो एंगल है ये क्या हो रहा है, ये अगर थीटा होता है ये लेस देन थीटा होगा, मतलब ये जो एंगल है वो थीटा से छोटा होगा, ठीक है, और छोटा होगा ये थीटा से, तो फाइनली क्या जो जितना दूर जाएगा उतना एंगल छोटा होता रहेगा, मतलब डिक्रीज होता रहेगा, ठीक है। तो एंगल बोला है एंगल ऑफ एलिवेशन इंक्रीज और डिक्रीज, तो डिक्रीज ही होगा, ठीक है, डिक्रीजेस, ठीक है, ओके। चलो ये वाला ख़त्म हो रहा है। नेक्स्ट ये थर्टी एट नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है ये कुछ आ, मोटापन का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, बच्चों का जो फैटनेस है इसके ऊपर इंफॉर्मेशन दिया है। तो यहाँ पर बोल रहा है ड्यूरिंग मेडिकल चेक, माने थर्टी फाइव स्टूडेंट का मेडिकल चेक हुआ है, तो एक तो चार्ट आया हुआ है, तो इसके बेस पे हम लोगों का क्वेश्चन दिया हुआ है। तो पहले वाला जो चार्ट है इसके इंफॉर्मेशन से find the median class of the given data. तो ये जो डेटा दिया हुआ है इसका मीडियन क्लास निकालने बोला है। तो मीडियन क्लास हम लोग कैसे निकालते थे, आपका एन निकालना था, तो ए निकाल टू यहाँ पर क्या है थर्टी फाइव नए टोटल स्टूडेंट, तो ये दिया क्या हुआ है, ये सी एफ दिया हुआ है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, माने थर्टी फाइव स्टूडेंट का जो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ये दिया हुआ है, ठीक है। तो एक बार ये नीचे ले लेते हैं तब ठीक रहेगा।
अच्छा, यहाँ पर ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी दिया हुआ है, तो हम लोग मीडियन क्लास निकालना है। तो मीडियन क्लास कैसे निकालते थे, एन यहाँ पर कितना थर्टी फाइव है, तो एन बाई टू कितना हो गया, thirty five by two equal to one point one seven सात फाइव। हाँ, तो ये जो एन बाई टू है ये कौन सी क्लास में आ रहा था ये देखना है। तो ये ये क्लास में आ रहा है, ठीक है। तो फाइनली ये वाला आपका मीडियन क्लास हो गया, लेकिन यहाँ पर टोटल माने ये लेस देन करके दिया हुआ है, यहाँ पर क्लास निकालना है। तो क्लास कैसे निकालेंगे, तो क्लास निकालने के लिए पहले एक बार ये ये यहाँ थोड़ा सा हटा देते हैं, दोनों चीज़ ही निकाल लेते हैं क्योंकि हम लोग को दोनों चीज़ ही चाहिए, फ्रीक्वेंसी भी चाहिए, क्लास चाहिए। तो क्लास जो है क्या आ जाएगा, देखिए लेस देन थर्टी एट बोला, यहाँ पर लेस देन ट्वेंटी फोर्टी बोला, मतलब क्या हो गया, ये थर्टी एट से फोर्टी है, मतलब दो करके क्लास का डिफरेंस है, ठीक है। माने क्लास साइज जो है वो दो है, माने ये यहाँ से यहाँ जाने के लिए दो लग रहा है, फिर यहाँ से यहाँ जाने के लिए दो लग रहा है। तो हम लोग कैसे लिखेंगे, तो हम लोग लिखेंगे thirty two sorry thirty six to thirty eight, फिर यहाँ पर लिखेंगे थर्टी एट से फोर्टी, फिर फोर्टी से ये फोर्टी टू, ठीक है, फिर फोर्टी टू से फोर्टी फोर, फिर फोर्टी फोर से फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स से फोर्टी एट, फोर्टी एट से फिफ्टी, फिफ्टी से फिफ्टी टू, ठीक है, ये क्लास हो गया। अच्छा, एक बार फ्रीक्वेंसी भी निकाल लेते हैं क्योंकि चार्ट लगेगा ही हम लोगों को। फ्रीक्वेंसी कैसे आ जाएगा, ये वाला जीरो ही रहेगा, फिर ये से यहाँ माइनस करने के लिए ये तीन आ रहा है, ये दोनों करने से दो आएगा, ये दोनों करने से फोर आएगा, ये दोनों करने से आपका फाइव आ रहा है, ये दोनों करने से चौदह आ रहा है, ये दोनों करने से चार, तो मतलब चार हो गया और इधर मिल गया, ठीक है। तो ये दोनों करने से आपका आ रहा है थ्री, तो ये आपका फ्रीक्वेंसी भी निकल गया। तो हम लोगों का एन बाई टू ये था, तो एन बाई टू के लिए तो मीडियन क्लास क्या हो रहा है, आ, ये जो एन बाई टू ये आठ अट्ठाईस का हुआ था, तो ये वाला हो, हो रहा था, तो ये वाला आपका मीडियन क्लास हो गया, ठीक है। ये जो है वही मीडियन क्लास है। तो फोर्टी सिक्स से फोर्टी एट मीडियन क्लास पूछा था, हाँ। अच्छा, मीडियन क्लास क्या हो गया, फोर्टी सिक्स से फोर्टी एट, ठीक है, ये मीडियन क्लास हो गया। अच्छा, ये चीज़ नीचे भी ले लेते हैं, ये काम आएगा हम लोग।
अच्छा, यहाँ पर बोला calculate the median weight of the given data. तो अभी मीडियन निकालने बोल रहा है। तो हम लोग का मीडियन निकालने के लिए जो फॉर्मूला था क्या था, मीडियन निकालने के लिए lower class plus N by two minus C F by F into H. तो ये जो एन बाई टू यहाँ पर हम लोग लिखे थे कितना, N by two equal to सत्रह पॉइंट फाइव ये लिखा था। तो फाइनली हम लोग एक एक करके करते हैं। तो ये मीडियन क्लास हो गया। तो मीडियन क्लास का लोअर वैल्यू कितना, forty six plus N by two कितना हो गया, सत्रह पॉइंट फाइव माइनस सी एफ की कौन सी होगा, माने ये जो, ये जो लिया हुआ है ये आपका मीडियन क्लास है, ठीक है। तो सी एफ कौन सी होता है, उसके पहले वाला, माने ये सी एफ है, ठीक है। तो ये वाला यूज़ करेंगे तो चौदह हो गया बाई एफ कितना यूज़ करेंगे, ये वाला ही, ठीक है। ये वाला मतलब ये इसका ही एफ यूज़ करेंगे, तो चौदह हो गया और हाइट हो गया टू, क्योंकि ये दोनों साइज अगर सिक्सटी फोर, आपका minus forty two equal to two आता है, ठीक है। तो ये टू आ गया। तो फाइनली करते हैं, ये आ गया आपका चौदह, मतलब पंद्रह सोलह सत्रह साढ़े तीन बाई चौदह इंटू टू, तो ये टू हो गया, अरे सॉरी सात हो गया, सात से पॉइंट फाइव हो गया और सत्तर पैंतीस, तो फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव हो गया। तो ये आपका मीडियन क्लास, आपका मीडियन हो गया, ठीक है। फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव ये मीडियन हो गया, ये वाला मीडियन हो गया। एक मिनट देख लेते हैं, फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है, हाँ मीडियन हो गया, ठीक है। अच्छा अभी बोल रहा है फाइंड द मीन, अभी मीन निकालने बोल रहा है। तो मीन के लिए क्या होगा, यही एक बार ले लेते हैं। अच्छा हम लोग मीन निकालने के लिए हम लोगों को क्या क्या चाहिए था, आ, ये क्लास पहले क्लास मार्क चाहिए, तो एक्स आई क्या हो जाएगा, यहाँ एक्स आई इधर ही कर देते हैं कहीं, एक्स आई यहाँ पर कर देते हैं, तो एक्स आई क्या आएगा, ये दोनों जोड़ के दो से डिवाइडेड करना है, तो आ जाएगा थर्टी सेवन, फिर ये आ जाएगा थर्टी नाइन, ये forty one, forty three, forty five, forty four, five हो गया, फोर्टी सेवन, फोर्टी नाइन और फिफ्टी वन, तो ये एक्स आई आ गया। तो अभी ये तो, इन दोनों से मल्टीप्लाई करने से बड़ा आ जाएगा, तो हम लोग जो स्टेप डिवीजन था, स्टेप डिवीजन है, शॉर्ट शॉर्टकट था, मतलब जो डी आई से निकलते थे वो वाला निकाल लेते हैं, ठीक है।
तो ये वाला हो गया, डी आई निकाल लेते हैं। तो डी आई क्या होता था, एज्यूम मीन मेथड। तो एज्यूम मीन मेथड में एज्यूम करना पड़ता था एक ठो बीच वाला कोई नंबर। तो मोटा मोटी कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है, तो बीच में कहीं ये ही ले लेते हैं, ठीक है, ये वाला एज्यूम कर लेते हैं। तो ए इक्वल टू ये ले लिया थर्टी फोर्टी थ्री। तो डी आई निकलना था, तो डी आई कैसे निकलते थे, एक्स आई माइनस ए। तो पहले वाला यहाँ पर डी आई निकल लेते हैं, यहाँ पर ही कर देते हैं। तो डी आई क्या आ जाएगा, एक्स आई मतलब ये माने thirty seven minus forty three, तो आ जाएगा कितना, thirty seven minus forty three आ जाएगा कितना, ये आपका सात चौदह, मतलब कितना यहाँ से तो सात तो, तो मतलब तीन तीन छः आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस सिक्स आ गया, तो ये वाला पहले वाला माइनस सिक्स आ गया, यहाँ पर ही कर देते हैं, माइनस सिक्स आ गया, फिर आ जाएगा माइनस फोर, फिर माइनस टू, फिर ये जीरो आ जाएगा, फिर ये दो आ जाएगा, ये चार आ जाएगा, ये सिक्स आएगा, ये एट आएगा, ठीक है। एक बार देख लेते हैं, इधर, ठीक है। तो ये आपका डी आई आ गया, ये वाला डी आई आ गया। अभी डी आई एफ आई निकलना है, तो ये दोनों मल्टीप्लाई करना है। तो ये दोनों मल्टीप्लाई करने से ये जीरो आ रहा है, फिर ये माइनस चार बारह, ये माइनस फोर, ये ज़ीरो आ गया, ये एफ आई था तो हाँ ठीक है। और इधर आ रहा है दस, इधर आ रहा है फिफ्टी सिक्स, ट्वेंटी फोर, ये फिफ्टी सिक्स है, ये आ रहा है कितना ट्वेंटी फोर। तो हम लोग यहाँ से summation of D I F I निकाल देते हैं। तो यहाँ से आपका टोटल आ रहा है कितना, ये सोलह, सोलह यहाँ से अगर चला जाता है, ये दोनों मिला के सोलह था, यह सोलह से चला गया तो फोर्टी हो गया, और इधर फोर्टी एट आ गया, और इधर टेन है तो आ गया आठ, ये नाइन्टी एट, ठीक है। तो ये नाइन्टी एट आ गया, ठीक है।
अच्छा, अभी हम लोगों का जो फॉर्मूला था क्या था मीन के, मीन का X bar equal to assume plus summation of D I F I by F I, ठीक है, समेशन ऑफ एफ आई। तो कितना आ रहा है, ए इक्वल टू हम लोग निकले थे फोर्टी थ्री, तो ये फोर्टी थ्री हो गया था और ये नाइन्टी एट है, और ये वाला एफ आई इक्वल टू आया था टोटल थर्टी फाइव स्टूडेंट, तो थर्टी फाइव। तो कितना आ रहा है एक बार देख लेते हैं। ये अगर थर्टी फाइव से नाइन्टी एट को करेंगे तो आएगा दो सत्तर, तो एट आ गया इधर और एक तो इधर दो आ गया, एट से हो जाएगा पाँच आठ चौबीस शून्य चार आठ तेरह चौबीस पच्चीस छब्बीस साताश अठास, हाँ तो ये मिल गया। तो टू पॉइंट एट है, तो forty three plus two point eight, तो फाइनली आ रहा है ये forty five point eight, forty five point eight आ रहा है, फोर्टी फाइव पॉइंट एट, हाँ। तो यही वाला आपका टोटल हो गया, ठीक है। ये आपका मीन निकल के आया, ये मीन निकल के आया, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बोल रहा है find modal class of the given data. तो मॉडल क्लास क्या होगा, तो मॉडल क्लास जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी रहता है उसको ही मॉडल क्लास करते हैं। तो यहाँ पर तो फ्रीक्वेंसी चौदह ही मैक्सिमम था, उसके जो मॉडल क्लास मतलब ये वाला ही मॉडल क्लास है, तो forty six to forty eight यही वाला मॉडल क्लास है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अच्छा ये तो सेक्शन ख़त्म हो गया, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट करते हैं, ठीक है, ओके थैंक यू।